Hello everyone, I am Manisha, welcome to Upward Study. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं pmay g scheme के बारे में डिटेल में। तो ये स्कीम हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अभी recently exam point of view से भी, और यहाँ पर हम देखते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों है। तो बेसिकली इसका न्यूज़ में आने का कारण ये है कि अभी केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये नोटिफिकेशन जारी की है कि जो स्टेट्स इस स्कीम को अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाई हैं अभी तक, उनके ऊपर Penalty लगाई जाएगी। अब उनके ऊपर कितनी Penalty लगाई जाएगी, कितना फ़ाइन लगाया जाएगा, that's not important for our exam. तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ये pmay g scheme हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो बेसिकली इसका फुल फॉर्म क्या है, ये एक्रोनिम है आपका किसका, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का। इसके साथ में अगर जी लगा होगा तो मीन्स ग्रामीण, अगर यू लगा होगा तो अर्बन। तो पहले हम ग्रामीण की बात कर लेते हैं। तो ये यहाँ पर हाउसिंग फॉर ऑल इस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए लॉन्च की गई थी, ठीक है। तो बोला है कि हाउसिंग फॉर ऑल 2022 तक, 2022 देखिए इसका टारगेट था कि कंप्लीट कर देना है, बट 2022 टारगेट होने पर यहाँ पर क्या हो जाता है, कोविड नाइन्टीन आने के बाद में थोड़ी सिचुएशन ऐसी बन जाती है कि ये टारगेट कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए इसका जो अब डेट है वो 2024 कर दिया गया है, मतलब 2024 तक। तो बोल रहे हैं कि rural scheme Indira Awas Yojana was restricted in the to the Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, इसी में ही इसे डाल दिया गया था। फर्स्ट अप्रैल 2016 से ये आपका इसमें आ गया था, इफेक्ट में आ गया था। अच्छा, इसमें कौन सी मिनिस्ट्री लगती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट जो है वो इसमें लगती है। इसका एम है कि पक्का हाउस बिल्ड करके देना है, सब लोगों को पक्का हाउस जो है वो बना के देना है रूरल फैमिलीज़ को मार्च 2022 तक, जो कि अब 2024 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो बोल रहे हैं कि ये जो रूरल लोग हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन लोग हैं, उनको यहाँ पर हेल्प करेगा ड्वेलिंग्स देने में, यानी उनके लिए घर वगैरह बनाने में, और उनका जो यहाँ पर एग्जिस्टिंग कच्चा हाउस है उसको बदल करके पक्का हाउस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो इसमें बेनिफिशरीज कौन-कौन होंगे, एक तो एस सीज, एस टीज़, ठीक है, फ्री बॉन्डेड लेबर्स और non S C S Ts categories के विडोज़ हो गए, ठीक है, next of kin of defence personnel जो किल्ड इन एक्शन वो आ जाएंगे, वीरगति को प्राप्त हुए सेनानी, एक्स सर्विसमैन आ जाते हैं, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री फोर्स, पैरामिलिट्री फोर्सेस के डिसेबल्ड पर्सन एंड माइनॉरिटी, तो ये सब जो है वो इसके बेनिफिशरीज रहेंगे। अब बोल रहे हैं कि सिलेक्शन हम किस तरह से करेंगे बेनिफिशरी की, तो ये तीन स्टेज में होगी, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस 2011 के हिसाब से, ग्राम सभा और जियो टैगिंग के हिसाब से यहाँ पर इसकी सिलेक्शन जो है वो की जाएगी।
कॉस्ट शेयरिंग किस तरह से रहेगा, तो सेंटर और स्टेट में यहाँ पर कॉस्ट शेयरिंग का एक रेशो रहता है। तो जो प्लेन एरियाज़ रहेंगे वहाँ पर ये रेशो सिक्सटी फोर्टीज़ का रहेगा और जो आपका मतलब कि सिक्सटी परसेंट सेंटर और फोर्टी परसेंट स्टेट यहाँ पर खर्च करेगा। और जो नॉर्थ ईस्टर्न हिली एरियाज़ है वहाँ पर नाइन्टी टू टेन परसेंट का रेशो रहेगा, नाइन्टी परसेंट सेंटर और टेन परसेंट स्टेट खर्च करेगा। तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहाँ से आपको स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन जो है वो पेपर में आ सकता है प्रीलिम्स में। ओके, अब इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। ऑब्जेक्टिव वही कि पक्का हाउस बना करके देना है, बेसिक एमनिटीज़ देनी है रूरल फैमिलीज़ को जो कि उन्हें वहाँ पर चाहिए, और जो भी होमलेस हैं या फिर जो कच्चा हाउस में रह रहे हैं उनको यहाँ पर रिहैब करने की भी बात की जाती है। अच्छा, अब रूरल पीपल जो बीपीएल के नीचे हैं उनको यहाँ पर घर वगैरह देने की भी बात की जा रही है। तो ये इसके ऑब्जेक्टिव्स हो गए। अभी बात करते हैं अर्बन की, कि यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना यानी पी एम यू जो है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये 25 जून 2015 को यहाँ पर आई थी और 2022 तक इसका भी टारगेट सेम था कि सबको पक्का घर जो है वो यहाँ पर देना है। अब इसको फोर वर्टिकल्स में डिवाइड किया था। बोलते हैं क्या, पहला आता है in situ rehabilitation of existing slum dwellers. Slum में जो रह रहे हैं एक तो उनको रिहैब करना है, ठीक है, उनको using land resource as a resource private participation के द्वारा इस चीज़ को किया जाएगा। दूसरा वर्टिकल है क्रेडिट लिंक सब्सिडी, कि उनको सब्सिडी वगैरह देना, क्रेडिट वगैरह जो है वो प्रोवाइड देना, प्रोवाइड करवाना, वो सब। तीसरा यहाँ पर आता है अफोर्डेबल हाउसिंग इन पार्टनरशिप, कि पार्टनरशिप में यहाँ पर अफोर्डेबल घर उनको प्रोवाइड करवाना। Beneficiary led individual house construction enhancement, तो ये जो है यहाँ पर इसका पार्ट जो है वो रहेगा। अच्छा, मेंस पर्सपेक्टिव से अगर हम यहाँ पर एक चीज़ को सोचें कि किस तरह से आपको सवाल आ सकता है, तो ये किस तरह से लोगों की हेल्प करेगा। देखिए, एक तो लोग रिहैब होंगे, ठीक है, रिहैबिलेट होंगे। दूसरा यहाँ पर देखिए कई जगहों पर जो है वो जो होमलेस लोग हैं या फिर जो जो लोग जो है वो ठीक से रह नहीं पाते या स्लम ड्वेलर्स हैं, तो ऐसे केसेस में ना बीमारियां फैलने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो एक तो वो चीज़ होगी कि यहाँ पर हेल्थ जो है वो लोगों की थोड़ी बहुत सुधरेगी। अब उन्हें जो है वो रहने की चिंता नहीं होगी तो उन्हें खाने की और बाकी चीज़ों की चिंता ही करनी पड़ेगी बाकी सब। और ख़ास करके इसका बेनिफिट हो, होगा जो लेबरर्स होते हैं, तो उनको यहाँ पर ज़्यादा इसका बेनिफिट होगा। तो मतलब छोटे से छोटे कमरे जो है या घर जो है वो इनके लिए बनाया जाएगा, जिसमें एक अच्छा किचन होगा और अच्छा मतलब सब कुछ जो है वो बढ़िया इनको चीज़ों को प्रोवाइड करवाया जाएगा। उसके अलावा ये भी चीज़ आती है कि इससे जो है वो इंफ्रा जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। तो ये इस तरह से आपने चीज़ों को थोड़ा लिंक कर लेना है, तो इसके बेनिफिट क्या हो जाएंगे वो सब चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं। आई होप आपको आर्टिकल समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे पूछ सक-, पूछ सकते हैं और लेक्चर को लाइक करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। और उसके अलावा अम, देखिए आप ना जितने लोग देखते हैं एटलीस्ट उतना आप लाइक कर दिया करें लेक्चर को, ठीक है। तो इससे यूट्यूब को एक मैसेज जाता है, ठीक है। अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो यूट्यूब उसको फिर रिकमेंड नहीं करता आगे, तो आप एक चीज़ ज़रूर कर दें कि आप लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है। और उसके अलावा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब भी कर लें।